Hello and welcome to RLR Excel network. मैं हूं आपका दोस्त और आज की इस अमेजिंग वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे हम एक्सेल के अंदर एक 3D DOUGHNUT CHART बनाना सीख सकते हैं और अपनी एमआईएस रिपोर्ट को पहले से कई गुना ज़्यादा बेहतर शो करा सकते हैं। सो, उसके लिए मैंने ऑलरेडी अपनी इस एक्सेल की शीट के ऊपर अपने तीन एमआईएस का नाम लिखा हुआ है और उन्होंने इस महीने कितने कितने स्कोर किए हुए हैं अपने लेवल, वो सब यहाँ पर मेंशन है। और इस डेटा के बेस पर मैंने ऑलरेडी एक 3D DOUGHNUT CHART बनाया हुआ है। आप देख सकते हैं कि अगर मैं अपने किसी भी एमआईएस के स्कोर को चेंज करूँगा तो उसके हिसाब से ये जो DOUGHNUT CHART है चेंज होगा विद देयर डेटा लेवल। जैसे मान लीजिए मैं चेंज करता हूँ, सपोज राजेश ने 65% स्कोर किया है, मैं चेंज करता हूँ एज 19%, सो देखिए कैसे चेंज हो रहा है। अगर मैं राधा के लिए चेंज करता हूँ, से if I am taking 94%, तो देखिए कैसे चेंज हो रहा है। इस तरीके से आप किसी भी अपने एमआईएस के अगर परसेंटेज स्कोर को चेंज करेंगे तो उसका जो डेटा है ऑटोमेटिकली चेंज होगा उसके डेटा लेवल के साथ में। और ये बहुत खूबसूरत है और इसको बनाना इससे भी ज़्यादा आसान है। सो, चलिए चलते हैं, बनाना सीखना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो ज़रूर कर लें, क्योंकि आगे की आने वाली वीडियोस के अंदर मैं आपको और भी खूबसूरत चार्ट बनाना सिखाऊंगा जिससे कि आप अपनी एमआईएस रिपोर्ट को और भी बेहतर बना सकते हैं और जल्दी से जल्दी एक एक्सेल एक्सपर्ट बन सकते हैं। सो, मैं क्या करता हूँ, अपने एक, अ, एमआईएस का नाम उठा लेता हूँ। जैसे मान लीजिए मैंने राधा का नाम उठा लिया। उसके बाद नई शीट के ऊपर चलते हैं और यहाँ पर जो है चार्ट बनाना स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, तो मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया। अब मुझे इस ग्रिड लाइंस की ज़रूरत नहीं है तो मैं सबसे पहले इसको व्यू टैब से रिमूव कर देता हूँ। ठीक है, उसके बाद अब हमें एक सपोर्ट कॉलम की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि अगर आप देखेंगे तो ये जो फील्ड एरिया दिखा रहा है ये वो दिखा रहा है जो आपने स्कोर अचीव किया है किसी भी चार्ट के अंदर, बट जो ये ग्रे आउट एरिया है वो आ रहा है आपका सपोर्ट कॉलम की वजह से। तो मुझे एक सपोर्ट कॉलम चाहिए, तो उसके लिए मैं टाइप करूंगा is equal to one, one means hundred percent minus जो भी आपका स्कोर है। ठीक है, तो 94% स्कोर किए हैं और 6% रह गए हैं। तो मैं अब क्या करूंगा, डेटा की हेल्प से जो है 3D DOUGHNUT CHART बनाऊंगा। और इससे पहले कि मैं 3D DOUGHNUT CHART बनाना स्टार्ट करूं, मैं आपको एक बात यहां पर बता देता हूं कि एक्सेल के अंदर already 3D DOUGHNUT CHART available नहीं है। अगर आप चाहें तो देख सकते हैं इंसर्ट टैब के अंदर से, यहाँ पर 2D DOUGHNUT CHART है but 3D DOUGHNUT CHART available नहीं है। सो हम सबसे पहले आइकन लेकर एक 3D DOUGHNUT CHART में कन्वर्ट करेंगे। सो उसके लिए क्या करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे, इलस्ट्रेशन में जाएंगे, शेप्स में जाएंगे और यहाँ से ये वाला आइकन जो कि हॉलो सर्कल का आइकन है इसको सिलेक्ट करेंगे। शिफ्ट बटन को प्रेस करें कीबोर्ड में और इसको ड्रैग कर दें। ऑलराइट, उसके बाद यहाँ से इस येलो वाले पॉइंट्स को पिक करें और इसको ड्रैग कर दें इस तरीके से। ऑलराइट, उसके बाद इस आइकन के ऊपर राइट क्लिक करें, फॉर्मेट शेप के ऊपर जाएँ और यहाँ पर आप देखेंगे कि इफेक्ट्स का ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। सबसे लास्ट में आ रहा है थ्री डी रोटेशन, तो इसको एक्सपेंड करेंगे और यहाँ पर हमें हमारे सामने कुछ प्रीसेट्स हैं। सो हम इसके अंदर से एक प्रीसेट चूज करेंगे पैरेलल के अंदर से आइसोमेट्रिक टॉप अप। तो ये चार्ट या आइकन कुछ इस तरीके से कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद प्रीसेट्स के अंडर कुछ एक्स, वाई और जेड रोटेशन आ रहे हैं। सो एक्स रोटेशन हम देंगे 340, वाई रोटेशन हम देंगे 320 और जेड रोटेशन हम देंगे 30 डिग्री। ऑलराइट, उसके बाद यहाँ पर दूसरा ऑप्शन आ रहा है थ्री डी फॉर्मेट, तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। टॉप बीवल के अंदर से हम बीवल के अंदर जाएँगे और एक चौथा स्लैंट ग्राफ जो है सिलेक्ट करेंगे। ऑलराइट, तो ये कुछ इस तरीके से दिखने लग जाएगा। अब इसकी विड्थ को थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे, सो डेप्थ के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसका डेप्थ साइज दे देंगे सेवन। ऑलराइट, उसके बाद हम यहाँ पर शेडो के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर प्रीसेट्स नजर आ रहा है और यहाँ से हम प्रीसेट्स देंगे। इसको थोड़ा सा डाउन करते हैं, ये वाला प्रीसेट्स देंगे पर्सपेक्टिव अपर लेफ्ट। उसके बाद ये कुछ इस तरीके से इसकी शेडो नजर आने लग जाएगी। इसके बाद इसको क्लोज कर देंगे। इसके बाद इसकी आउटलाइन को रिमूव कर देते हैं, सो इसको सिलेक्ट करेंगे, फॉर्मेट के अंदर जाएँगे और शेप आउटलाइन को रिमूव कर देंगे। सो अब कुछ इस तरीके से ये चार्ट हमारा नजर आएगा। ऑलराइट, उसके बाद अब हम क्या करेंगे, इस डेटा की हेल्प से हम क्या करेंगे, एक पाई चार्ट कन्वर्ट करेंगे और पाई चार्ट की हेल्प से ये जो शेडो नजर आ रहा है ये हम ग्रे आउट दिखाएँगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, अपने डेटा को सिलेक्ट करें, इंसर्ट में जाएँ, यहाँ से एक सिंपल टू डी पाई चार्ट को ले लें। उसके बाद सबसे पहले एक्सिस को रिमूव कर देते हैं और लेजेंड्स को रिमूव कर देते हैं। उसके बाद हमें इसके जो है आउटलाइंस की रिक्वायरमेंट नहीं है और शेप फिल की ज़रूरत नहीं है, सो इसको रिमूव कर देते हैं फॉर्मेट टैब से, no fill, shape outline, no outline. उसके बाद हम अपने पाई चार्ट को सिलेक्ट करेंगे और पाई चार्ट के भी आउटलाइन को हटा देंगे इस तरीके से। उसके बाद क्या करेंगे, अब यहाँ पर जो ये ब्लू पोर्शन नज़र आ रहा है ये हमारा नज़र आ रहा है जो अचीव्ड स्कोर है, और जो ये रेड पोर्शन है वो है आपका जो कि अचीव्ड नहीं हुआ है। तो हम क्या करेंगे, डबल क्लिक करेंगे अपने आई पाई चार्ट के ऊपर, ब्लू वाले पोर्शन को सिलेक्ट करेंगे, ध्यान रखें। उसके बाद फिल इफेक्ट्स के अंदर जाएँगे और यहाँ से इसको कर देंगे नो फिल। ऑलराइट, उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा रिसाइज करेंगे अपनी ज़रूरत के अनुसार और उसके बाद इसको फिट कर देंगे इसके सेंटर में। चेक करने के लिए कि ये प्रॉपर फिट हुआ है नहीं, हम इसको ज़रा एक बार ज़ीरो परसेंट कर देते हैं और अब देखेंगे कि ये ऑलमोस्ट फिट हो चुका है, बट इसका जो शेडो है वो नज़र आ रहा है। सो हम इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हैं दोनों साइड से।
उसके बाद अप करके देखते हैं, मैं करता हूँ 95, ये देखिए अब ये बिल्कुल एक्यूरेट है। मैं इसको कर देता हूँ 50% कर देता हूँ फॉर एग्जांपल। उसके बाद हम क्या करेंगे, डबल क्लिक करके ये जो सिर्फ येलो रेड पोर्शन है इसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिल के अंदर जाएंगे, यहाँ से सॉलिड फिल लेंगे वाइट। उसके बाद इसकी ट्रांसपेरेंसी हम दे देंगे 15%, तो ये कुछ इस तरीके से दिखने लग जाएगा। इसके बाद जब भी आप अपने एमआईएस के स्कोर को चेंज करेंगे तो ये अपने आप रिफ्लेक्ट होगा। जैसे मैं यहाँ पर करता हूँ 45, ये देखिए, मैं यहाँ पर करता हूँ 75, तो ये देखिए, मैं यहाँ पर करता हूँ 25, तो ये देखिए इस तरीके से ये चेंज होता रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट है कि डेटा लेवल कैसे ऐड करेंगे। सो इसके लिए हम क्या करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे, यहाँ से एक सिंपल टेक्स्ट बॉक्स लेके ड्रॉ कर देंगे। ऑलराइट, उसके बाद टेक्स्ट बॉक्स को सिलेक्ट करेंगे, फॉर्मूला बार में जाकर इज इक्वल टू प्रेस करेंगे और स्कोर को सिलेक्ट करके एंटर कर देंगे। इसके बाद इसके अलाइनमेंट कर देते हैं। सो अलाइनमेंट हम सेंटर में रख देते हैं। उसके बाद फॉन्ट साइज को थोड़ा सा इंक्रीज करके दे देते रख देते हैं, 30 ले लेते हैं, 32। इसके बाद इसको थोड़ा सा बोल्ड कर देते हैं। इसके बाद इसका फॉन्ट कलर दे देते हैं, जैसा कि हमारा डोनट है ब्लू। उसके बाद टेक्स्ट बॉक्स को सिलेक्ट करेंगे और फॉर्मेट में जाकर इसका shape fill as no fill, shape outline as no outline. उसके बाद इस बॉक्स को हम सिलेक्ट करके यहाँ रख देंगे। ऑलराइट, इसके बाद अब अगर हम कभी भी स्कोर चेंज करेंगे सो डेटा लेवल भी ऑटोमेटिकली चेंज होगा। इसके साथ साथ आप जो है अपने एमआईएस का नेम भी दे सकते हो। सो उसके लिए हम दोबारा से टेक्स्ट बॉक्स में जाएंगे, एक टेक्स्ट बॉक्स ले लेंगे, ड्रॉ कर देंगे, इज इक्वल टू प्रेस करेंगे फार्मूला बार में और नाम सेलेक्ट कर देंगे। इसके बाद इसकी अलाइनमेंट कर देते हैं। इसके बाद इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हैं, बोल्ड कर देते हैं, इसका कलर दे देते हैं फॉन्ट कलर येलो जैसे कि ये है। उसके बाद फॉर्मेट फिल में जाकर shape fill as no fill, shape outline as no outline. उसके बाद हम इसको यहाँ पर रख देंगे। इसके बाद ये हो गया आपका चार्ट पूरा रेडी। अब अगर आप कभी भी अपने चेंज करेंगे स्कोर को तो ये ऑटोमेटिकली चेंज होता रहेगा। सो ये बहुत खूबसूरत तरीका है कि किसी भी तरीके से आप अपने डेटा को एक थ्री डी इफेक्ट दे सकते हो और अपनी एमआईएस रिपोर्ट को और भी बेहतर बना सकते हो। मैंने एक ही आपके लिए बनाया है ताकि बाकी के जो बचे हुए हैं वो आप खुद से बनाएं और बनाने के बाद मुझे वीडियो के नीचे कमेंट्स करके बताएं कि ये कैसा बना है और आपने कैसा बनाया हुआ है। इवन आप मुझे कमेंट्स करेंगे तो मुझे लगेगा कि हाँ आपने कुछ प्रैक्टिस की है और आप इनिशिएटिव हैं एक्सेल एक्सपर्ट बनने के लिए। सो, आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम किसी और थ्री डी चार्टिंग सीरीज़ के बारे में जानेंगे और सीखेंगे समथिंग न्यू। ऑलराइट, सो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो के लिए गुड बाय।